तो दोस्तों कल कुछ guidelines जारी की गई भारत सरकार की तरफ से OTT media platforms या फिर डिजिटल मीडिया या फिर सोशल मीडिया जायंट्स के लिए, जिसको धमकी बताया जा रहा है भारत सरकार की तरफ से इन सारी कंपनीज को। लेकिन सच क्या है? क्या ये सचमुच में धमकी है या फिर एक समय की चेतावनी या फिर एक समय की ज़रूरत? और क्या ऐसा भयंकर है इन guidelines के अंदर जिसकी वजह से इनको धमकी बताया जा रहा है? आपको बताएंगे इस वीडियो में, बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए aaj ki taza khabar. तो दोस्तों कल यूनियन मिनिस्टर प्रकाश जावड़ेकर और ravishankar prasad जो आते हैं उस मीडिया के सामने और एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके चले जाते हैं OTT media platforms, social media giants और डिजिटल मीडिया के लिए, और उनमें कुछ guidelines होती हैं। अब सरकार के हिसाब से जो guidelines है ना, ये तो सिर्फ guidelines हैं, लेकिन जो लिब्रांडू समाज के जंतु हैं उनके लिए धमकियां हैं। पर ऐसा क्या है इन guidelines में?
ये हम जब मैं मंत्री के रूप में बैठता हूं तो मुझे बैलेंस करना पड़ेगा ना, सोशल मीडिया का व्यावसायिक हित और सोशल मीडिया के उपयोग करने वालों का व्यक्तिगत पीड़ा का हित। मैं फिर आपसे पूछ रहा हूं, अगर एक मां मेरे सामने आती है कि मेरी बेटी को डिफेम कर रहे हैं उसका पूर्व प्रेमी, तो मुझे क्या करना चाहिए? अगर कुछ लोग भारत को तोड़ने की कार्रवाई कर रहे हैं प्रायोजित रूप से, जो होता है, तो हमें क्या करना चाहिए? तो इसलिए प्रावधान बताया है कि देखिए, यह संविधान, यह कानून, यह नियम, कोई शिकायत कर सकता है और उस शिकायत का निष्पादन होना जरूरी है।
जी।
और मुझे उम्मीद करता हूं कि अगर 140 करोड़ भारतीय उनको यूज कर रहे हैं, जैसा मैंने बताया, तो आप पैसे कमाइए, अच्छी बात है, लेकिन आप जिम्मेवार भी बनिए और इसका पालन भी करिए, ऐसा हमें लगता है।
जी।
तो जी ravishankar prasad ने प्रेस के सामने आते हुए कहा कि, अ, सोशल मीडिया जायंट्स जो है ना, उनको भारत में व्यापार करने की, बिजनेस करने की पूरी आज़ादी है। वो कहीं भी बिजनेस कर सकते हैं, कितना भी बढ़ा सकते हैं उसे, लेकिन उन्हें भारत के संविधान को मानना पड़ेगा और उसको मानने के लिए कुछ रूल्स बनाए गए हैं। एक रूल है डिजिटल मीडिया कंपनीज जैसे कि the wire, scroll या दूसरी तरफ से ऑप INDIA, उनके लिए, जिसके अनुसार इन डिजिटल मीडिया कंपनीज के ऑब्जेक्शनेबल कंटेंट को उन्हें 36 घंटे के भीतर हटाना पड़ेगा अगर प्रशासन की तरफ से ऑर्डर आया है तो। और ऑब्जेक्शनेबल कंटेंट का मतलब है ऐसी फेक न्यूज जो भारत की संप्रभुता यानी कि सॉवरेनिटी को या इंटीग्रिटी के लिए खतरा हो। इसके अलावा सोशल मीडिया कंपनीज जैसे twitter, Facebook वगैरह वगैरह, इनके लिए जो ग्रेवियंसेस होते हैं यानी कंप्लेंट होती है किसी कस्टमर की, उसके निवारण की टाइमलाइन तय कर दी गई है। फॉर एग्जांपल, अगर किसी ने कंप्लेंट की है मॉर्फ्ड इमेजेस या न्यूडिटी की, तो उसे 24 घंटे के भीतर डिलीट करना होगा इन प्लेटफॉर्म्स को। दूसरी तरफ जो सोशल मीडिया की कंपनीज हैं जैसे कि twitter, Facebook वगैरह वगैरह वगैरह, उनको दो कैटेगरीज में बांटा जाएगा। पहली कैटेगरी होगी सोशल मीडिया कंपनीज, दूसरी कैटेगरी होगी सिग्निफिकेंट सोशल मीडिया कंपनीज। ये जो डिस्टिंक्शन है ये यूजर बेस के आधार पर किया जाएगा। जिसका ज्यादा यूजर बेस है वो सिग्निफिकेंट सोशल मीडिया कंपनी बनेगी और उनके ऊपर कुछ रूल्स एक्स्ट्रा होंगे। फॉर एग्जाम्पल, अगर इन प्लेटफॉर्म्स का यूज किया जा रहा है किन्हीं गलत शक्तियों के द्वारा भारत के खिलाफ किसी कैंपेन को चलाने में, जैसे कि खालिस्तानी शक्तियों ने प्रयोग किया था रिहाना और ग्रेटा थनबर्ग का प्रयोग, twitter का प्रयोग किया गया था उसमें प्लेटफॉर्म के तौर पर, और भारत के खिलाफ एक कैंपेन चलाया गया था। तो इन सारी सिग्निफिकेंट सोशल मीडिया कंपनीज जो हैं उनको भारत के प्रशासन की मदद करनी पड़ेगी उस कैंपेन के ओरिजिन तक पहुंचने में। इसके अलावा यदि कोई सोशल मीडिया यूजर जो अपने आप को वेरीफाई कराना चाहता है प्लेटफॉर्म पर खुद से ही, तो उसके लिए भी ऑप्शन देने का प्रावधान करने के लिए कहा गया है सोशल मीडिया कंपनीज को। अब जरा OTT platforms पर आते हैं। तो जी OTT platforms जैसे कि नेटफ्लिक्स, डिज्नी हॉटस्टार वगैरह वगैरह, उनके बारे में बात करने के लिए सामने आए प्रकाश जावड़ेकर। उन्होंने आते हुए कहा कि भाई हमने कई देशों का मॉडल जैसे कि ऑस्ट्रेलिया, यूरोपियन देश, यूके या फिर और अन्य कई देश, सिंगापुर जैसे देशों का मॉडल जो है वो सर्च किया है, उनको देखा है, और उनमें से कई देश जो हैं वो ऑलरेडी ऐसी बॉडीज बना चुके हैं जो OTT platform का जो कंटेंट है उसको रेगुलेट करती हैं, या फिर जो कई देश हैं वो इसको बनाने की प्रक्रिया में आगे बढ़ रहे हैं। भारत में ओटीटी या फिर डिजिटल मीडिया के लिए कुछ रूल्स होंगे, जिसमें से एक है soft touch self regulation architecture, यानी कि सेल्फ रेगुलेशन, यानी कि खुद पर नियंत्रण रखना। अब ये कैसे किया जाएगा? तो जी इसके लिए होंगे कोड ऑफ एथिक्स। इन कोड्स के अनुसार ओटीटी कंपनी ये तय करेगी कि जो वेब सीरीज उनके प्लेटफॉर्म पर आ रही है उसमें कुछ गड़बड़ है या नहीं, और फिर जो कंटेंट है उसे एज कैटेगरी वाइज क्लासीफाई करना होगा। दूसरी तरफ बच्चे जो है वो मैच्योर कंटेंट ना देख पाएं, इसके लिए भी व्यवस्था करनी होगी। अब इसे कई लोग जो है मीडिया के मुंह पर ताला या फिर फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन और स्पीच का जो हनन है उसको इस प्रकार से दिखाने का प्रयास किया जा रहा है, लेकिन ये सब करने की जरूरत क्या पड़ी वो जानते हैं। तो ये 26 जनवरी को देश के अंदर किस प्रकार से हिंसा हुई थी वो हम सभी ने देखा था। इससे करीब तीन दिन बाद यानी कि उनतीस और तीस जनवरी के करीब देश के अंदर twitter पर ट्रेंड्स चलने लगे, मोदी प्लानिंग फार्मर जिनोसाइड। अब खालिस्तानियों ने ये 26 जनवरी को कांड कराया था, उसके बाद इस देश के अंदर ऐसे ट्रेंड्स चलाकर देश में किस प्रकार से हिंसा का एक माहौल व्याप्त करने की कोशिश की जा रही थी। तो इसे देखते हुए भारत सरकार की तरफ से एक एक्शन लिया गया, 250 अकाउंट्स की एक लिस्ट बनाई गई और उसको twitter के पास भेज दिया गया कि भाई इन्हें ब्लॉक करिए, ये देश के अंदर वायलेंस, हिंसा फैलाने का प्रयास कर रहे हैं। अब twitter ने क्या किया, उनको ब्लॉक कर दिया कुछ घंटों के लिए, जिसमें बड़े बड़े अकाउंट भी थे जैसे कि तक कारवां और सुशांत सिंह का अकाउंट। अब twitter ने कुछ घंटे तो इन्हें ब्लॉक रखा, उसके बाद कुछ घंटे बाद ही अनब्लॉक कर दिया, ये कहते हो कि भाई हमने तो इनकी जांच कर ली है, ये तो अपनी फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन का प्रयोग कर रहे हैं। अब इसके बाद एक फरवरी को twitter को नॉन कंप्लायंस नोटिस भेज दिया गया भारत सरकार की तरफ से, जिसमें उन्होंने कहा कि twitter को भारत का कानून मानना पड़ेगा और क्या वायलेंस क्रिएट कर सकता है और क्या नहीं कर सकता, ये जो निर्णय है ये भारत की संस्थाएं करेंगी, डेजिग्नेटेड ऑफिसर करेगा, twitter नहीं। twitter ने उस टाइम तो ये सारी चीज़ें मानी नहीं और उसके बाद अब ये कानून रूल्स आ गए हैं तो अब twitter का बाप भी मानेगा। दूसरी तरफ OTT platform जो है उनका क्या सीन है अब जरा वो देखने की कोशिश करते हैं। तांडव वेब सीरीज जो है आपको याद ही होगी। अब कल 25 फरवरी 2021 को जो अमेज़ॉन प्राइम है उसकी कंटेंट चीफ हैं अपर्णा पुरोहित जी, उनकी बेल की जो याचिका है ना वो इलाहाबाद कोर्ट ने खारिज कर दी। जी हाँ, खारिज कर दी। क्यों, क्या क्राइम किया था इन्होंने? तो जी तांडव वेब सीरीज़ आपको याद ही होगी किस प्रकार से उस सीरीज़ के अंदर हिंदू भावनाओं को भड़काने का प्रयास किया गया था, ऐसा बहुत से लोगों ने कहा था। दूसरी तरफ भगवान शिव की मॉकिंग वाले सीन हमने खुद ने देखे हैं, और तीसरी तरफ इस प्रकार की जब चीज़ें हुई तो हिंदू भावनाएं हर्ट हुई, उसके बाद एफआईआर हुई और केस यहाँ तक पहुँचा है और आज बेल जो है रिजेक्ट की गई, यानी कोर्ट ने भी ये माना है कि भावनाओं को भड़काया गया है। तो इसका मतलब जब ये सारी चीज़ें हुई हैं तब दबाव बढ़ा सरकार के ऊपर कि भाई ये सारी चीज़ें की जाएं, इस प्रकार के रूल्स लेकर आए जाएं, और सरकार के ऊपर दबाव पड़ा तो सरकार ऐसे रूल लेकर आई है। लेकिन अंत में सवाल यही आ जाता है कि क्या ये फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन का हनन है या फिर मीडिया के मुंह पर ताला है? तो जी सेल्फ गवर्न करने के लिए कहा गया है, यानी कि कुछ रूल्स बना दिए गए हैं, उन रूल्स को फॉलो करते हुए आपको सेल्फ गवर्न करना है, खुद डिसीजन लेना है। आपके ऊपर कोई रेगुलेटरी बॉडी नहीं है जो आपको सर्टिफिकेट देगी, आपके लिए डिसीजन लेगी। दूसरी तरफ आपको अपने प्लेटफॉर्म का जो यूज़ है उन ताकतों से रोकना है जो भारत को डिस्टेबलाइज करने की कोशिश करते हैं। तो I think इस प्रकार का जो रूल है वो तो अधिकांश देशों ने बना ही रखा होगा। अब मेरे ख्याल से तो इन रूल्स में कुछ ऐसा हल्ला मचाने वाली चीज़ है नहीं, लेकिन लिब्रांडू जो है वो शांति पाठ क्यों नहीं करते हैं ये मुझे समझ में नहीं आता है। लेकिन आपको समझ में आता होगा तो आप हमें बताइए कमेंट करके कि ये बिना बात का रोना क्यों रोया जा रहा है। दूसरी तरफ हमें सपोर्ट करना चाहते हैं तो Patreon डॉट कॉम है उसके लिए और ज्वाइन बटन है उसके लिए, जिनके थ्रू आप हमारे कार्य को सपोर्ट कर सकते हैं। आपका जो सपोर्ट है वो वांछनीय है, उससे ये चैनल जीवित रहता है। लिंक डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट के अंदर है। आप देख रहे हैं aaj ki taza khabar। जय हिंद, जय भारत।